हाई मदर एंड चैलिकर में आपका स्वागत हैं दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पांच ऐसे फूड जिन्हें खाने से बच्चे का दिमाग तेच चलेगा उनका दिमाग जल्दी से ग्रो करेगा वे साथ ही उन्हें बूलने की बिमारी नहीं होगी तो सबसे बहले बात करते हैं दही की फूल फैट वाला दही बच्चे के ब्रेन सैल्स को फ्लैक्सिवल यानि लचीला बनाता है और इससे बच्चे कोई भी बात को जल्दी के कैच करते हैं और उस पर अपनी परतिकरिया करने की चमता को बढ़ावा मिलता है तो आप बच्चे को दही में आलू मैश करके खिला सकते हैं खीजडी में मिला कर दे सकते हैं शकरकन यानि स्विट पोटेट को मैश करके दही में मिला कर दे सकते हैं या फिर आप ऐसे खाली दही भी खिला सकते हैं फिर है एग यानि अंडे एग बच्चे की मैमोरी बढ़ आप बच्चे को बोल करके दे सकते हैं अंडे की आमलेट बनाकर बच्चे को खिला सकते हैं या फिर अंडे की बूजी बनाकर बच्चे को खिला सकते हैं लेकिन एक बात का जरूर ध्यान रखें अंडे को एक साल की उमर से कम बच्चे को नहीं खिलाना चाहिए नहीं तो बच बच्चे को इससे अलर्जी हो सकती है, फिर थरड है अक्रोट, अक्रोट में ओमेगा-3 फैटी एसिड के साथ ही एंटी ओक्सिडेंट अधिक मातरा में पाए जाते हैं, जिसे खाने से बच्चे का दिमाग तेज होता है, इसे आप अपने बच्चे को जरूर से जरूर इसके इलावा बच्चे को सूखे मेवे जैसे किसमिस, बादाम, काजू, इत्यादी का पाउडर बनाकर दूद में मिलाकर बच्चे को दे सकते हैं, दलिया बनाओ तो उसमें डाल कर दे सकते हैं, या फिर हल्वा या लड्डू बनाकर उसमें खिला सकते हैं, फिर फोर्थ आता है सेब, तो सेब यानि एपल में एक एंटी ओक्सिडेंट होता है, जो बच्चे की मेमोरी को बढ़ाता है, और साथ ही बूलने की बिमारी को पैदा नहीं होने देता, और अगर आप बच्चे को अच्छे से जबाने लग गया है, तो कोशिश करें कि सेब को उसके छिलके सईथ ही खिलाएं, क्योंकि ज़्यादा नूट्रिशन छिलके में होते हैं, फिर फिफ्ट है हल्दी, जिसे हम मसालू में यूज करते हैं, इसमें एक तरह का पदार्थ पाया जाता है, जिसे बच्चे को खिलाने से उसका दिमाग जल्दी ग्रो करता है, साथ ही जो बूलने की बिमारी होती है, उसे भी नहीं होने देता, सबजियां बनाने में तो हर कोई यूज करता ही है, उसके साथ अगर आप गुंगुने दूद में जरा सा हल्दी पावडर बच्चे को मिला कर देंगी, तो उसका दिमाग की विकास अच्छे से होगा, तो हम आपके लिए इस परकार की हालफोर वीडियो लाते रहेंगे, वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें